अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ कोई रेसिपी नहीं शेयर कर रही हूँ। आज अपने किचन पे रखे हुए उन स्पाइसेस से ही बनने वाले मेडिसिन के बारे में मैं बताना चाहती हूँ। कभी ऐसा होता है कि कुछ फास्ट फूड खा लिया, गैस हो गया या डाइजेस्ट नहीं हुए या फिर लेट मील लेने की वजह से गैस बन गया, तो हम घर पे रखे चीज़ों से कैसे फ़ायदा उठाएं। तो इसके लिए चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले 50 ग्राम सौंफ और 50 ग्राम ज़ीरा, ये दोनों को हम हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। जब खुशबू अच्छी आ जाए फ़ौरन ही फ्लेम ऑफ कर देंगे। और 25 ग्राम काला ज़ीरा, और ये है छोटी हर्रे। छोटी हर्रे इसको हरड़ भी कहते हैं। ये बहुत फ़ायदेमंद है, चाहे गैस हो जाए या आपको कॉन्स्टिपेशन हो तो इसका इस्तेमाल करने से बहुत फ़ायदा होता है। इसमें विटामिन सी बहुत ज़्यादा पाया जाता है जो स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। लेकिन ये थोड़े सख्त होते हैं, इसलिए मिक्सी के जार पे सबसे पहले हम इसको पीस लेंगे। जब पाउडर बन जाए तब हम इस पे मंगरेला और सौंफ और ज़ीरा का पाउडर तैयार करेंगे। ये सबको पीस कर बिल्कुल फाइन सा पाउडर बना लें। ये पाउडर बहुत काम आता है, चाहे आपको इंडाइजेशन हो या फिर आपको कॉन्स्टिपेशन हो या गैस बन गया हो, तो आप ये जो पाउडर है इसका आप आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं सुबह और शाम नॉर्मल पानी के साथ। तो ये पाउडर को आप बना लीजिए, उस पर सिंधा नमक ज़रूर शामिल करिएगा। सिंधा नमक गैस तोड़ने में बहुत आसान काम आता है। तो आप इस पर चार से पाँच चम्मच सिंधा नमक मिक्स कर लें और ये पाउडर बनाकर अपने पास रख लें। किसी भी कंटेनर में इसको आप फिल करके रख लें। जब आपको गैस हो जाए, बदहज़मी हो जाए, आप ये एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और कॉन्स्टिपेशन अगर हो जाए तो एक चम्मच के साथ नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह फ़ायदा ज़रूर होगा। उम्मीद करती हूँ कि मेरे इस वीडियो से आप लोगों को ज़रूर फ़ायदा होगा। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर कीजिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।